भंज बच्चो हमारे पास चल रहा है चैप्टर 13 फिजिक्स चैप्टर NCRT का प्लास 12 का और चैप्टर का नाम है न्यूक्लियाइड कुछ इसमें डेफिनेशन और टिप्स देख लेते हैं निमेरिकल करने की फिर्स्ट फिर्स्ट हमारे पास है डिकेश कॉंस्टर जो हमने लेंडा डिफाइन किया था इस दिफाइन अस रेसिप्रोकल अफ टाइम इन विश्ट नमबर अफ अन डिकेशन नूक्लियर रिम बिकम्स वन अपन ए और इनिशल वैल्यू ठीक है लिख सकते हुआ इस दिफाइन अस दे रेसिप्रोकल अफ टाइम इन विश्ट नमबर अफ अन डिकेशन नूक्लियर बिकम्स अपन ए और इनिशल वैल्यू हमारे पास इक्वेशन थी एन इक्वल टू एन नॉट ए की पार माइनस लैमडा टी जो हमने पिछले वीडियो में डिफाइन करी थी हमने कहा एट टी एक्वल टू वन अपन लैमडा या लैमडा इस वन अपन टी हमारे पास एन कितना बना N equal to N naught E minus lambda T कितना है 1 by lambda lambda से lambda कठा is N naught by E number of undecayed nuclei जितने बच गए कितने आगए N naught upon E इसका मतलब हमने time या lambda क्या define किया lambda decay constant is the reciprocal of the time in which the number of undecayed nuclei remaining in the sample become 1 upon E of the initial number lambda की units हो जाएंगी हमारे पास second inverse second inverse हो जाएंगी now second tip जो हम करते हैं हमने क्या कहां after one half life half life T equal to कितना है T half number of undecayed nuclei कितना रह गया N naught by 2 इसको हम लिख सकते है N naught into half की power 1 now after two half lives time कितना है हमारे पास two half half lives है N कितना रह गया N equal to N naught by 4 is N naught half अगर हम एसे ही अभी number of half lives N अभी number of half lives N या इस formula को use करते हैं या लिख सकते हैं N upon N naught is half की power N ये N है हमारे पास number of half lives number of half lives है तो इसको हम लिख सकते है हा की power N number of half lives को total time T upon the half life N को लिख सकते है total time अगर T बीत किया और half life है T half N is the number of half life is total time upon T half similarly numericals अगर activity या rate के आते हैं A upon A naught is also equal to half की power N N is small t upon T half या R upon R naught is half की power N which is equal to T upon T half इसके बाद में हम एक table बना लेते हैं ये table में देखते ही आपको पता चल जाएगा कि कि कितनी half life हो गए और कितना हमारे पास matter बचाएगे देखो यहां हम देख लेते हैं टाही यहां हम दिखते हैं nuclear remaining यहां पर लिख लेते हैं नुक्लियाइड डिकेड जो डिकेड कर चुके हैं रिमेनिंग मतलब एन जो टुके कर गए वो हमारे पास एन डैश पर हम नंबर्स भी देख लेते हैं यहां हम देखते हैं लंबर और यहां पर हम देखते हैं परसेंटेज यहां पर लंबर और यहां पर परसेंटेज देखें लाओ t equal to 0 पर time पर number हमारे पास remaining कितने थे n not percentage में 100% और कितने decay करें 0 percentage में 0% एक half life के बाद एक half life के बाद बच गए n not by 2 मतलब 50% और कितने चले गए decay कर गए n not by 2 मतलब 50% दो half life के बाद में कितने बच गए n not by 4 जिसका मतलब है 25% कितने मर गए 3 and not by 4 75% decay कर गए 3 half life के बाद में बचे n not by 8 मतलब 12.5% और कितने चले गए हमारे पास चले गए n not by 8 मतलब 87.5% 4 half life के बाद में हमारे पास कितने बच गए n not by 16 जो percentage में है 6.25% और कितने चले गए 15 by 16 n not n not को by 16 को n not से minus कर गिया है that is 93.75% चलो फिफ्थ half life भी कर लेते हैं नौ 5 half life तक ही आता है कितने बचे n not by 32 या 3.125% कितने चले गए 31 by 32 n not या 96.875% ये stable से आप सीधा half life बता सकते हो कितनी half life बीच गई है ये आपको सबको कमाएगा निमेरिकल में 6 ncrt के निमेरिकल सो स्ट्रेट फावर थर्टी सेकेंड ना अंसार आजाएगा या cbsc क्यों स्टेट बोट्स स्टेट बोट्स आई-C-S-C वगरा वगरा राइट तो मी पर एनी फिजिक्स क्वेरी राइट असक्वेरी को ओ tipo कि अएब आजब न्यू make it better to find it better next time click on the four connecting videos to complete the whole chapter